इस वीडियो में मैं tech news के बारे में बात करूँ तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe कर ले और वीडियो के एंड तक बने रहें। रियलमी वालों ने फाइनली कंफर्म कर दिया अपने अपकमिंग फ़ोन के बारे में Realme 10 Pro Plus 5G जो कि कर्व डिस्प्ले के साथ आने वाला है। इसका प्रोसेसर हमें मीडियाटेक का Dimensity 1080 5G processor देखने को मिलेगा और इसका डिस्प्ले 6.7 इंच के साथ super AMOLED display 120 hertz refresh rate के साथ आने वाला है। इसका बैटरी 5000 थाउज़ेंड के साथ 67 वाट का फास्ट चार्जर मिलने वाला है। अगली खबर है नोकिया की तरफ से। नोकिया ने G sixty five G phone launch कर दिया है। यह फ़ोन दो कलर में देखने को मिलेगा, ब्लैक और आइस कलर में। इसका डिस्प्ले 6.5 इंचेस का F H D plus display है जो कि 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। ए आई ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया हुआ है, फिफ्टी मेगापिक्सल का रेयर कैमरा मिल जाता है और फ्रंट कैमरा एट मेगापिक्सल का दिया हुआ है। और इसका processor Qualcomm Snapdragon six ninety five processor पर आता है और six G B RAM one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट का प्राइस थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है। व्हाट्सअप के न्यू फीचर्स की बात करें तो WhatsApp community features roll out कर रहे हैं। अब आप ग्रुप के साथ कम्युनिटी कर सकते हैं। टोटल थर्टी टू परसेंट एक ही वीडियो कॉल पर बात कर सकते हैं। और फाइल शेयरिंग की कैपेसिटी भी इंक्रीज कर दी है दो जी बी तक और ग्रुप की कैपेसिटी भी लगभग थाउजेंड प्लस कर दी है। ये अपडेट कुछ ही दिनों में सभी डिवाइसेस में देखने को मिल जाएंगे। बात करें चिपसेट की तो मीडियाटेक वाले आठ नवंबर को लॉन्च करने जा रहे हैं मीडियाटेक के सबसे पावरफुल चिपसेट मीडियाटेक Dimensity 9200।